हेलो दोस्तों, टोने टोटके में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आजकल दुश्मनी बहुत बड़ी चीज होती है। आपके पास ताकत नहीं है ना तो आपको परेशान करने वाले कर ही देते हैं, चाहे दोस्त हो, चाहे दुश्मन हो, चाहे पटीदार हो, चाहे कोई भी। जैसे ये सब सारी चीजें हर एक कंट्री, हर एक स्टेट के लिए लागू होता है कि जो कमजोर होता है उसी को परेशान किया जाता है और उस परेशानियों को झेलते रहते हैं। उनका एक कर्म है कि झेलते रहना। और जैसे कि भागवत गीता में कहा गया है कि सहने का उतना ही धैर्य रखो जितना आप सह सकते हो, ज्यादा सहना भी बहुत गलत होता है, उसको उल्टा जवाब देना ही पड़ेगा। तो दोस्तों, मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूं मैं जो कुछ भी नहीं कर पाते और उनके शत्रु उनके ऊपर कभी भी आक्रमण कर देते, कभी भी उनसे दुश्मनी निकाल लेते, कभी भी कहीं भी पाते हैं उसे मार देते हैं। अब उसका नाश करना है, मारना नहीं है। मारना है तो मार भी सकते हो, नाश करना है तो आप उसके लिए क्या करना चाहिए। शत्रु नाश और मंत्र का एक उपाय बता रहा हूं। मंत्र इस प्रकार से है, ओम नमः सर्वकाल संघराय। और मंत्र प्लीज ध्यान दें, ओम नमः ओम नमः सर्वकाल संहार अस्त्रु हम क्रीम फट क्रू स्वाहा स्वाहा स्वाहा। फिर एक बार ध्यान दें, ओम नमः सर्वकाल संघराय अस्त्रु हम क्रीम फट क्रू स्वाहा स्वाहा। इस मंत्र को चिड़िया के खून से कागज पर लिखें, फिर किसी कपड़े में लपेटकर उसकी सिलाई करके उस शत्रु के घर के बाहर नीम के पत्तों में रखकर गाड़ दें। ऊपर से सात कील भी ठोक दें मिट्टी के अंदर। फिर घर पर आकर 21 दिन तक शत्रु का नाम लेकर इस मंत्र का जाप करें और यंत्र समाप्त होने पर शत्रु का नाम लेकर इसी मंत्र का जाप करें, ओम नमः सर्वकाल संग्राव और शत्रु का नाम ले लें, ओम नमो सर्वकाल संघराव और शत्रु का नाम ले लेकर बोले सर्वनाशा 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 सर्वनाशा। इस प्रकार से उस शत्रु का नाश हो जाएगा और वो मरने के कगार पर आकर खड़ा हो जाएगा। पर आप ऐसा नहीं करें। जब आके आपसे गलतियां मांग ले और माफी मांगे तो आप उसे माफ कर दें। उस जगह से जो आपने टोटका किया था उसके घर के सामने कील और जो आपने यंत्र वहां पे गाड़ा था उस सारी चीजों को निकालकर गंगा में बहा दें, फिर वो अपने जगह पे ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, हम सिर्फ बदला लेना चाहते हैं, उस इंसान को हम नीचे गिराना चाहते हैं जो इंसान हमारे ऊपर भारी था, पर उसकी जान लेना हम नहीं चाहते, हम उसे माफ कर देंगे। तो आप इस तरीके से करें, आपका शत्रु आपका दोस्त बन जाएगा। अगर इस वीडियो से आप सबको नसीहत मिली हो तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank you so much.